क्या आपकी बेश और दिन्या की खबरों से रहे चाते हैं बेखबर तो सब्सक्राइब कर लूज ये हमारे एच्टी नीज चैनल को और बेश आइकॉन को दबाना मत पुलिएगा दिनों से दीन और रात मेरे तामुच से जो भी मीडिया में खबरे दिखाई जा रही है उसे एक ऐसा भर्म तयार किया जा रहा है मानो मैं देश विलूदी मूं और दूसरे धर्म विशेश कर हिंदू धर्म के लोगों के खिलाफ 25 फरवरी को करनाटका के गुलबरगा शहर में सीए और एनर्सी के खिलाफ एक जलसे में मैंने जो कहा कि हम 15 करोड सौ पर भारी हैं उसका गते ही ये मतलब नहीं होता कि मैं हमारे देश के हिंदू भाईयों के खिलाफ में ये जुबना कहा है बलके मेरे बोलने का मकसद बस इतना था किसी एके नाम पर पल्रा करणों मुसलमान नाराज है साथी सम्विधान में विश्वास रखने वाले दूसरे धरम और जाती के लोग भी शामिर है विरूद कर रहे हैं चासी की लानी की तरह हमारी शेरनी जैसी बैने आज तेड़ बैने से सड़क पर बैट कर अपना विरूद जता रही है फिर भी इस देश के वहस सौ लोगी ऐसे हैं जो पंदरा करोड मुसलमानों के खिलाफ साफ दिखाई दे रहे हैं चाहिए फिर वो आरेसेस के हो बीजेपी के हो बजरंगल के हो यहां यह किसी पार्टी या संकठन के हैं मैंने इन्हीं कि दुब इशारा करते हुए कहा था कि हम पंदरा करोड यह सौ पर भारी है यह वह सौ लोग हैं जो इस उप्सूरत से महान देश में जो लोग एक कानून लाकर बाटना चाहते हैं उसमें कुछ पतरकार भी है जो रोज रात प्राइम टाइम में अपने आपको सबसे बड़ा देश भक्त बताने का दावा करते हैं और रोज एक छोटी सी बात को अपने एजेंटा के किसाब से तोर मरोड कर देश को भैकाने करने का काम करते हैं मैंने पहले भी कहा था कि मुझे अपने इस भारत देश पर घर्व है मैं एक सच्चा मुसलमान हूँ जिसके मधभ में अपने मुल्क से महबब और वफादारी का सबख हमें पच्पजे से सिखाया चाहता है मैं एक सब्सक्राइब करता हूँ और इन धर्मों के मानने वालों की इजट करता हूँ है कि अब ब्यूटी ऑफ इस ग्रेट नेशन है हमारे आपके मुद्टों पर विबाद हो सकता है और लोग कंत्र में यह होना भी चाहिए जिसका अधिकार हमें डॉक्तर बाबा साहिब अबेट करके समीधान ने दिया मैं एक बार फिर से साथ कर देना चाहता हूँ कि मैंने ऐसा कोई बात नहीं की जिसका मतनब गरत तरीके से निकालकर मुझे निशाना बनाया जा रहा है इस में राजनितिक शडियत्र के जरिये मुझे और मेरी पार्टी को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है इसके बावजूद अगर मेरे किसी शब्द से किसी को ठेस पहुंची है तो मैं अपने शब्द वापस लेता हूँ सिर्फ इसी लिए कि मैं इस देश का एक सच्चा नागरी हूँ और गर्व करता हूँ अपने आपको भाग दिया कहने पर जय हिंद आपके इसक्रिप्ट जो है पाटी की तरफ साही कि आपके अपके अलबहुत है आपको जो समझने का है बारिस पठान ने बड़े साफ शब्दों के अंदर कह दिया है कि यह अपके शब्दत वापस ले रहे हैं हम आप सभी लोगों से अनुरोद करते हैं इस देश के अंदर और भी बहुत दंभीर विशय है उन विशयों के ओपर आगे हम चर्चा करेंगे देश को आगे बढ़ाने के लिए हम चर्चा करेंगे इस मुद्ब्दे को अब हम यहीं खत्म करते हैं हमारी तरफ से आपको ज ज्वेलर्स के शुरूम पर कोई तुर्की सिंगबूर कलकता और मुंबई की शांदार डिजाइन्स के बेहतरीन जवराग आपके इंतजार में हसीनाओ के खुस्न को करे दोबाला 916 हालमाक ज्वेलरी में में ज्वेलर्स के जवराग बाजार से कम दाम में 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 ज्वेलर्स अपोजित अपोलो हॉस्पिटल हैदर कुड़ा बशीर बाख हैदरपाद